Hello, good evening to all. Myself Mitali Khandelwal. I will be teaching you biology. तो देखो बेटा, हम लोग जो चैप्टर डिस्कस कर रहे थे बेटा वो था chapter number five class six, GARBAGE IN GARBAGE OUT। ठीक है बेटा, इसके लेक्चर वन और लेक्चर टू कंप्लीट हो चुका है बेटा। आज हम लेक्चर नंबर थ्री डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो कि चैप्टर नंबर फाइव का है, GARBAGE IN और GARBAGE OUT। देखो फर्स्ट और सेकंड लेक्चर में हमने क्या-क्या बातें की थी बेटा। एक तो हमने सबसे पहले बात किया था बेटा गार्बेज के बारे में, व्हाट इज गार्बेज। ठीक है, हमने सबसे पहले बात किया था बेटा गार्बेज के बारे में। गार्बेज क्या होता है बेटा? आपके घर से निकलने वाला कूड़ा, कूड़े को ही बेटा गार्बेज बोला जाता है। डेली बेसिस पे हमारे घर से बहुत सारा गार्बेज निकलता है। ठीक है, अब गार्बेज को गार्बेज कलेक्टर कलेक्ट करने आता है। ठीक है, ये मैंने बताया था आप लोगों को। उसके बाद पढ़ा था बेटा हमने वेस्ट। वेस्ट क्या होता है बेटा? Any material which is discarded after primary use, जिसको प्राइमरी यूज के बाद हम डिस्कार्ड कर देते हैं बेटा, जैसे कि प्लास्टिक वाटर बॉटल हो गई बेटा, वो वेस्ट मटेरियल है। ठीक है, हमने वेस्ट के बारे में बात की थी बेटा। उसके बाद हमने बात किया था टाइप ऑफ वेस्ट। ठीक है, अब देखो वेस्ट के जो टाइप थे बेटा वो दो टाइप थे, बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल। बेटा इसके बाद हमने इसका डिफरेंस भी पढ़ा था, what is the difference between biodegradable and non biodegradable. Biodegradable बेटा इजीली डिग्रेड हो जाते हैं और नॉन बायोडिग्रेडेबल इजीली डिग्रेड नहीं हो पाते हैं। ठीक है, बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल, एक से चल, तो ये हमने पढ़ा था। इसके अलावा बेटा हमने टाइप ऑफ द वेस्ट में बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल के अलावा हमने पढ़ा था डोमेस्टिक वेस्ट। ठीक है, क्या पढ़ा था बेटा? डोमेस्टिक वेस्ट। ठीक है, एक हमने पढ़ा था बेटा कम्युनिटी वेस्ट, कम्युनिटी वेस्ट या फिर बेटा पब्लिक वेस्ट, एक ही बात है। ठीक है, उसके बाद हमने पढ़ा था म्युनिसिपल वेस्ट। चल, तो इन तीनों के बारे में मैं थोड़ा बता देती हूँ आप लोगों को। डोमेस्टिक वेस्ट क्या होता है बेटा? जो हमारी हाउस होल्ड एक्टिविटीज से जनरेट होता है, हमारे घर से निकलने वाला वेस्ट को बोल दिया डोमेस्टिक वेस्ट। कम्युनिटी वेस्ट क्या है बेटा? आपके पब्लिक प्लेस से जनरेट होने वाला जो वेस्ट है बेटा उसको बोला जाता है कम्युनिटी वेस्ट। और पब्लिक प्लेस के अंदर क्या आ जाते हैं बेटा? ऑफिस आ जाते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस आ जाएँगे। ठीक है, और ऑफिस से निकलने वाला वेस्ट क्या है बेटा?
लेफ्ट ओवर फूड हो जाएगा, आपका पेपर्स हो जाएंगे, ये कम्युनिटी वेस्ट के अंदर आ गया। हम म्युनिसिपल वेस्ट की बात करें बेटा तो डोमेस्टिक वेस्ट और कम्युनिटी वेस्ट दोनों को इंक्लूडिंग फॉर्म में म्युनिसिपल वेस्ट बोला जाता है, ठीक है। क्या बोला जाएगा बेटा? दोनों को इंक्लूडिंग फॉर्म में म्युनिसिपल वेस्ट बोला जाएगा। उसके बाद बेटा हम लोगों ने पढ़ा था मैनेजमेंट ऑफ वेस्ट। क्या पढ़ा था बेटा? Management of waste. अब देखो बेटा, मैनेजमेंट ऑफ वेस्ट में देखो वेस्ट कितने टाइप का हो सकता है? सॉलिड, लिक्विड और गैस, तीनों टाइप का हो सकता है। तो अगर हम बात करें, सबसे पहले हमने पढ़ा था मैनेजमेंट ऑफ सॉलिड वेस्ट, ठीक है, मैनेजमेंट ऑफ सॉलिड वेस्ट, ठीक है। तो सॉलिड वेस्ट को किस तरीके से मैनेज करना है, इसके लिए हमने दो तीन मेथड पढ़े थे। सबसे पहले वाला मेथड था बेटा लैंडफिल, ठीक है। इसमें क्या किया था बेटा, जो वेस्ट मटेरियल है उसको डंप कर दिया था, एक पिट बना करके उसके अंदर डंप कर दिया। ये लैंडफिल वाला मेथड हो गया। बायोडिग्रेडेबल, दोनों वेस्ट को सेपरेट कर लो और जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है बेटा उसको बर्न कर दिया जाता है, और नॉन जो बायोडिग्रेडेबल है बेटा उसका कंपोस्ट बना लिया जाता है, ठीक है। ओनली बर्निंग किसकी की जाती है बेटा? नॉन बायोडिग्रेडेबल की। उसके बाद हमने पढ़ा था सी वाला मेथड बेटा कंपोस्ट, ठीक है। कंपोस्ट क्या होता है बेटा कि decomposition of waste material with the help of the microbes. अगर आप किसी भी वेस्ट को डिकम्पोज कर रहे हो और उसमें माइक्रोब्स यूज में ले रहे हो बेटा, उसको बोलती है कंपोस्ट। बेटा कंपोस्ट में हमने एक स्पेशली एग्जाम्पल पढ़ा था वर्मी कंपोस्टिंग, ठीक है। वर्मी कंपोस्टिंग क्या होती है बेटा, जिसमें वर्म्स को यूज में लिया जाता है। अर्थवॉर्म को यूज में लेकर के आप बेटा कंपोस्ट बना रहे हो तो उसको क्या बोल देंगे, वर्मी कंपोस्टिंग। और इसका हमने पूरा डिटेल में मेथड भी पढ़ा था बेटा, ठीक है। ये हम लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके थे बेटा। अब हमें पढ़ना है, देखो मैनेजमेंट ऑफ सॉलिड वेस्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमें पढ़ना है बेटा management of the liquid waste and management of the gaseous waste, ठीक है। चलो हमारा आज का टॉपिक क्या है बेटा, मैनेजमेंट ऑफ लिक्विड वेस्ट।
ठीक है, लिक्विड वेस्ट को किस तरीके से मैनेजमेंट करना है। सबसे पहला है बेटा सीवेज ट्रीटमेंट। सीवेज ट्रीटमेंट क्या होता है? एक्चुअली में सीवेज होता है हमारे घर से निकलने वाले जो गंदगी है, हमारे घर से निकलने वाले जो वेस्ट है उसको बोला जाता है सीवेज। और उसको ट्रीटमेंट करना बेटा सीवेज ट्रीटमेंट, उसमें क्या क्या हो सकता है बेटा? लिक्विड भी हो सकते हैं और सॉलिड भी होगा बेटा सीवेज में, ठीक है। और उस लिक्विड और सॉलिड को सेपरेट करना, मतलब लिक्विड क्या होगा बेटा? वाटर होगा, उसको सेपरेट करना और उसको अदर एक्टिविटीज़ में यूज में लेना बेटा, उसी को बोला जाता है सीवेज ट्रीटमेंट, ठीक है। तो सीवेज ट्रीटमेंट कर सकते हैं हम लोग इसको लिक्विड को मेंटेन करने के लिए सीवेज ट्रीटमेंट, ठीक है। उसके अलावा सीवेज ट्रीटमेंट के अलावा हम लोग कर सकते हैं डी वाटरिंग। अब ये डी वाटरिंग क्या होता है बेटा, लिख लो पहले। डी वाटरिंग होती है बेटा कि अगर किसी भी मटेरियल के अंदर सॉलिड और लिक्विड मिक्स है बेटा, ठीक है, यानी कि लिक्विड मान लो वाटर मिक्स है उसके अंदर किसी ना किसी फॉर्म में, तो उसको क्या किया जाता है, उसको थोड़े टाइम तक स्टेबल रखा जाएगा। सॉलिड और लिक्विड के मिक्सचर को थोड़े टाइम तक स्टेबल रखोगे तो उस मेथड को बोलते हैं बेटा सेडिमेंटेशन, ठीक है। तो जो सॉलिड मटेरियल है वो नीचे सेटल डाउन हो जाएगा और जो लिक्विड है वो ऊपर रह जाएगा, और उस लिक्विड को सेपरेट करके हम लोग बेटा प्लांट के लिए यूज़ में ले सकते हैं, हमारी अदर एक्टिविटीज़ में यूज़ में ले सकते हैं, उसको फिल्टर भी कर सकते हैं उस वाटर को, ठीक है। तो डी वाटरिंग में क्या करते हैं, मान लो बेटा सॉलिड और लिक्विड का मिक्सचर है बेटा, तो यहाँ पर एक टैंक के अंदर सॉलिड और लिक्विड को बेटा सेडिमेंटेशन किया जाता है, मतलब इसको टू टू थ्री डेज तक स्टेबल रखा जाता है। तो बेटा जो लिक्विड पार्ट है वो तो ऊपर आ जाएगा अपर साइड में, और जो सॉलिड है बेटा वो लोअर साइड में चला जाएगा। क्यों होगा बेटा? सॉलिड का वेट ज़्यादा होता है और लिक्विड का वेट कम होता है बेटा, और सॉलिड नीचे सेडिमेंट हो जाएगा। और ये जो लिक्विड है इसमें ज़्यादातर वाटर ही होगा बेटा, इस वाटर का यूज़ हम लोग प्लांट के लिए कर सकते हैं, ठीक है। इसको फिल्टर करके हम अदर एक्टिविटीज़ में यूज़ में ले सकते हैं। इस मेथड को बोला जाता है बेटा डी वाटरिंग। उसके अलावा बेटा थर्ड है point root zone treatment. Root zone treatment क्या होता है बेटा? देखो डी वाटरिंग में कोई भी मटेरियल यूज में ले सकते हैं, ऐसा कोई भी मटेरियल जिसमें लिक्विड और सॉलिड मिक्स है उसको सेपरेट करना ही डी वाटरिंग है। लेकिन रूट जोन ट्रीटमेंट में क्या होता है बेटा, सॉलिड और लिक्विड को सेपरेट कर लेते हैं, लेकिन जो लिक्विड बचा हुआ है ना उसको प्लांट के लिए यूज में लेंगे। रूट लिखा हुआ है ना, और रूट कहाँ पे होती है बेटा, प्लांट के अंदर होती है। तो सॉलिड और लिक्विड को सेपरेट करके लिक्विड को किसके लिए यूज में लेंगे बेटा, प्लांट के लिए यूज में लेंगे, तो उसको बोलते हैं रूट जोन ट्रीटमेंट, ठीक है। फोर्थ है बेटा, do not allow water to stagnant. ठीक है, वाटर को कभी भी एक जगह स्टेबल नहीं रखना है। जनरली क्या होता है, रेनी सीजन के टाइम पर सड़क के ऊपर गड्ढे हो जाते हैं, ठीक है, पिट्स बन जाते हैं, उनमें वाटर फिल हो जाता है बेटा, और वहाँ पर क्या होता है उस टाइम पर वहाँ पर मॉस्किटो डेवलप हो जाते हैं। और आपको पता है बेटा मॉस्किटो से कितनी सारी डिजीज़ हो जाती है, जैसे कि आपके मलेरिया हो गया, ठीक है, मलेरिया आप लोगों को पता है मॉस्किटो की वजह से हो जाता है। तो do not allow water to stagnant, मतलब एक जगह स्टेबल नहीं रखना चाहिए वाटर को, नहीं तो उसमें क्या होंगे, बहुत सारे माइक्रोब्स डेवलप हो जाएंगे और वो माइक्रोब्स हमारे अंदर सेवरल डिजीज कोज कर देंगे। ठीक है, तो सीवेज लिक्विड वेस्ट का ट्रीटमेंट करना चाहिए। उसके अलावा बेटा देखो, जो हमारे, हमने क्या क्या पढ़ा, एक तो सीवेज ट्रीटमेंट, एक डीवाटरिंग, एक रूट जोन ट्रीटमेंट और do not allow water to stagnant, एक जगह स्टेबल नहीं रखना चाहिए। ठीक है, चलो इतना बहुत है इसके लिए। अब हमें देखना है बेटा management of the gaseous waste. Gaseous waste को किस तरीके से मैनेज करना है। अब देखो गैसियस वेस्ट क्या करता है बेटा, एयर पोल्यूशन कॉज करेगा और उस एयर पोल्यूशन की वजह से हम लोगों के अंदर रेस्पिरेटरी डिजीज कॉज हो जाएंगी। देखो हम लोग सांस लेते हैं बेटा, सांस लेने में हम ऑक्सीजन गैस यूज़ में लेंगे, कहाँ से ले रहे हैं बेटा, एनवायरनमेंट से, यानी गैस हम यूज़ में ले रहे हैं। और अगर हार्मफुल गैस हमारे अंदर जाएगी बेटा तो सेवरल डिजीज कॉज हो जाएगी बेटा। तो हमें क्या करना चाहिए, गैसियस वेस्ट का ट्रीटमेंट करना चाहिए। ठीक है, चलो मैनेजमेंट यहाँ पे पढ़ते हैं, मैनेजमेंट ऑफ गैसियस वेस्ट। ठीक है, सबसे पहली बात तो बेटा जो बर्निंग हो रही है आजकल, जो बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल सबकी बर्निंग कर देते हैं, उसको जला देंगे बेटा तो एनवायरनमेंट में कौन सा पोल्यूशन होगा बेटा, एयर पोल्यूशन होगा, यानी गैसियस वेस्ट जनरेट होगा। तो हमें क्या करना चाहिए, जो ऑर्गेनिक वेस्ट है एटलीस्ट उसको तो बर्न नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो क्या होगा, do not burn organic waste. Organic waste को बर्न नहीं करना चाहिए, क्योंकि बेटा ऑर्गेनिक वेस्ट से तो आप कंपोस्ट बना सकते हो, वो एनवायरनमेंट को पॉल्यूटेट ही नहीं करेगा, तो उसको बर्न करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। ठीक है, सबसे पहला ट्रीटमेंट ये हो गया। और उसके अलावा बेटा जो फैक्ट्रीज वगैरह है वहाँ पर फिल्टर यूज़ में लेना चाहिए। फैक्ट्री से क्या निकल रहा है बेटा, गैसियस वेस्ट निकल रहा है, तो हमें गैसियस वेस्ट में क्या क्या होता है, सॉलिड पार्टिकल भी होते हैं बेटा, तो उसमें से क्या करना चाहिए, सॉलिड को अलग कर लो बेटा। तो वहाँ पर फैक्ट्रीज के अंदर फिल्टर्स यूज़ में लेने चाहिए। ये गवर्नमेंट को रूल बनाने चाहिए कि इंडस्ट्रीज़ के अंदर क्या यूज़ में लेने चाहिए बेटा, फिल्टर यूज़ में लेने चाहिए। ठीक है, तो यूज फिल्टर इन इंडस्ट्रीज बेटा। थर्ड पॉइंट है बेटा कि जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है ना वो डायरेक्ट एनवायरनमेंट में रिमूव नहीं करना चाहिए। क्या करना चाहिए बेटा, उसको फिल्टर कर देना चाहिए। एक और बेटा जो हम पेट्रोल और डीजल यूज में लेते हैं बेटा वो बहुत ज़्यादा पोल्यूशन कोज करता है, यानी कि गैसियस वेस्ट कोज करेगा। तो पेट्रोल और डीजल की जगह हमें सीएनजी और एलपीजी यूज में लाना चाहिए। सीएनजी मतलब कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होती है और एलपीजी होती है लिक्विड पेट्रोलियम गैस। एलपीजी आपके गैस सिलेंडर में भी यूज में आती है घर के अंदर, ठीक है। तो use LPG CNG instead of diesel and petrol. Diesel और पेट्रोल को सबसे कम यूज में लेना चाहिए। क्या करना चाहिए, एलपीजी या सीएनजी गैस यूज में लेनी चाहिए। वैसे भी पेट्रोल डीजल बहुत महंगे हो गए हैं बेटा, ठीक है। उसके अलावा देखो गैसियस वेस्ट को मैनेजमेंट करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, जो फैक्ट्रीज वगैरह हैं उनसे जो डायरेक्ट गैस निकल रही है उसको एयर में रिमूव तो कर रहे हो बेटा, उन-, लेकिन अगर चिमनी की हाइट अच्छी हो गई ना बेटा तो एयर में जो वेस्ट है वो डिस्पर्स हो जाएगा और ए-, एयर पोल्यूशन कोज कम करेगा। तो जो चिमनी की हाइट है ना वो ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। Use tall chimney in industries, ठीक है। हाइट ज़्यादा होने से या टॉल चिमनी होने से क्या होगा बेटा, जो एयर पोल्यूशन निकल रहा है वहाँ से या गैसियस वेस्ट निकल रहा है वो एयर में इजीली डिस्पर्स हो जाएगा और हम लोगों को कम से कम हार्म करेगा। तो ये सारी मैनेजमेंट ऑफ गैसियस वेस्ट के अंदर आ गए। उसके अलावा यूज, देखो जो स्मोक कॉज करते हैं, स्मोक मतलब होता है बेटा धुआं। कुछ कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा धुआं कॉज करेंगे यानी स्मोक कॉज करेंगे। हमें ऐसे मटेरियल यूज में लेने चाहिए बेटा जो स्मोकलेस हैं, ठीक है। यूज स्मोकलेस मटेरियल, ठीक है। जैसे कि जो पेट्रोल और डीजल होते हैं ना, पेट्रोल और डीजल लेड फ्री होने चाहिए। अगर लेड एक केमिकल है, अगर लेड उनके अंदर प्रेजेंट होगा ना बेटा तो वो एयर पोल्यूशन ज़्यादा कॉज करेगा, यानी कि गैसियस वेस्ट ज़्यादा जनरेट करेगा। तो हमें लेड फ्री पेट्रोल और डीजल यूज में लेने चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया स्मोकलेस, मतलब वो धुआं भी कम कॉज करेंगे, गैसियस वेस्ट कम जनरेट करेंगे। तो ये हमें सारा मैनेजमेंट ऑफ गैसियस वेस्ट के अंदर आना चाहिए। उसके अलावा बेटा गवर्नमेंट को प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन बनाने चाहिए, जैसे कि पॉल्यूशन चेक करते रहना चाहिए। कोई क्या व्हीकल है बेटा वो ज़्यादा गैसियस वेस्ट जनरेट कर रहा है बेटा, तो क्या करना चाहिए, उसके ऊपर बैन कर देना चाहिए।
ठीक है। तो गवर्नमेंट को बेटा इसके लिए प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन बनाने चाहिए, ठीक है। तो बेटा आज हमने क्या पढ़ा, management of the liquid waste और management of the gaseous waste. ये आज का लेक्चर यहीं तक होगा बेटा। इसके बाद का हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे, हम रिसाइकल, रीयूज, फोर आर प्रिंसिपल हम नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलो, थैंक यू।